है है लो फ्रेंड्स जैहिंद वंदे मातरम एक बार फिर से एम वे दरोहित चोहान यूट्यूब टैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम जानेंगे human digestive system मानुव पार्चन तंत्र और फ्रेंड्स यह सातमा पार्ट है छैपार्ट के वीडियो के लिंक हमने description पर अपलोड़ेट की हैं तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने से पहले उन 6 वीडियो को आप जरूर देखिएगा और फ्रेंड्स में इस तरह की वीडियो बनाता रहता हूं चलिए फ्रेंड्स आंगे session करते हैं start पहला फ्रेंड्स है ग्रसनी और ग्रास नली ग्रसनी जो होती है एक अहार नाल का ऐसा अंग होता है जहां पर वायू और भोजन दोनों का समवहन होता है अगला फ्रेंड्स है ग पायू नली की सहता से फेफड़ में पहुंचा दे जाता है नेक्स प्रेंड्स है ग्रसनी और ग्रास नली में भोजन का पाचन नहीं होता है क्योंकि यहां पर किसी प्रकार का कोई एंजायम नहीं पाया जाता है नेक्स प्रेंड्स है अमाश है अमाश है को इंग्लिश में पैपसीन और रैनीन एंजाइम्स पाए जाते हैं नेक्स प्रेंच है पैपसीन जो है सामान प्रोटीन का पाचन करता है और रैनीन एंजाइम्स दूद में उपस्तित कैशीन प्रोटीन का पाचन करता है नेक्स प्रेंच है प्रोटीन का पाचन अमासे में ही होता है क्योंकि यहां पर पेपसीन और रेनिन एंजाइम्स पाए जाते है प्रोटीन का पाचन अमासे में ही होता है क्योंकि यहां पर अमल पाए जाता है मतलब की हाइड्रोक्लोरिक एसिड मैं सल्फिरोस बोला सौरी माफ करना दोस्तों इस महाँ पर HCL पाए जाती है जो कि एक अमल होता है एक एसिड होता है और अमासे में जठर गंतियां पाए जठर गंति को इंग्लिश में कहते हैं गैस्ट्रिक ग्लेंट और फ्रेंट्स तीन प्रकार की कोशकाओं से मिलकर बना होता है गैस्ट्रिक ग्लेंट मतलब की जठर गंतियां तो फ्रेंट्स सबसे पहले है वो है आपकी पैरेटियल ऑक्सिटिंग सेल फ्रेंट्स यह एक HCL का निर्मान करता है जो की बहुत ही स्ट्रॉंग एसिड होता है socks नेक्सट्स फ्रेंट्स है देखें यहां पर है तो जठर ग्रंती में है से एसिड एनजाइम्ज और मसकस यह फ्रेंट्स इसमें होता है खिए और गैस्टिक जूश जो की हम जठर रस कहते हैं यहां फ्रेंट्स एक एसेडिक होता है ठीक है और एसेड जो की एक स्ट्रॉंग एसेड होता है HCL Hydrochloric Acid होती है Enzymes कौन से होते है Pepsin और Ranin होते है ठीक है और Muscus यह friends जटहरस में पाए जाते है ठीक Next friends है Protein का पाचन कैसे होता है देखी friends मैं थोड़ा से पेज साइड वकल लेता हूँ अब तो friends है Protein का पाचन कहां पे होता है अमासे में होता है Pepsin और Ranin Ranin एक कैसी नाप का Protein को पाचन करता है कौन? Ranin Enzymes और Pepsin जो होता है साधारन जो protein होती है उसको वो पचाता है Next friends है यह Trypsin Trypsin friends से छोटी आथ में पाए जाता है चीक है और चारी यह होता है Next friends है अमासे में भोजन चिप चिप चिपा और लेई जैसा हो जाता है क्योंकि जिससे हम कहते हैं काइम क्या कहते हैं? काइम कहते हैं ठीक है? और देखिए friends आंगे बढ़ते हैं आगे friends है अमासे और गरहनी के बीच में एक होता है वल्व होता है उसे friends क्या कहते हैं? देखिए आमासे और गरहनी के बीच में एक वल्व होता है जिससे हम पाइलोरिक वैल्यू कहते हैं पाइलोरिक वल्व कहते हैं ठीक है? और उसकी साहता से क्या होता है friends? देखिए friends मैं आपको बड़ दिखा दूँ यहां पे जी तो उसके बीच में एक वल्व होता है ताकि जो भोजन जो होता है यह बापस अमासे में ना पहुँच पाए ठीक है? मेरी बात आप समझ रहे हैंगे friends उपर होता है अमासे होता है नीचे होता है डिडनम और बीच में एक वल्व होता है इसे हम पर कहते है पैलोरिक वल्व कहते है जिससे क्या है जो डिडनम वाला खाना वापस इस अमासे में ना जा पाए ठीक है? अगला friends देखिए यहां पर देखिए मैंने आपको बताया था कि हमारे जो गैस्टिक ग्लैंड में एक वो एसेड होती है HCL हाइड्रोक्लोरिक एसेड तो friends इसमें आप देख रहे हैं यहां पर पैपसी नोजन और पारोनिन यह friends इन एक्टिव होते हैं ठीक है? और HCL की मदद से क्या है? यह यह एक्टिव हो जाते हैं तो पैपसीन बनता है और इससे वो रैनिन बनता है इसकी मदद से HCL की मदद से ठीक है? मेरी बात आप समझें मैंने यहां पर एक रियक्शन भी बताया हुआ है देखी friends यहां पर पैपसी नोजन है जो की इन एक्टिव है इसको एक्टिव कौन करता है इसको एक्टिव करता है HCL करता है फिर बाद में friends यह पैपसीन बनता है फिर यह एक्टिव हो जाता है और पैपसीन जो है प्रोटीन को पचाने में बहुत ज़्यादा यूसफॉल होता है नेक्स फ्रेंट से देखिए एक देखिए यहां पर प्रोटीन जो होता है यहां एक कॉंप्लेक्स मॉलिकुल होता है और प्रोटीन आपको अच्छी तरह किसे पच जाएगा अब प्रोटीन जो है सबसे ज़्यादा यह स्टोमक जो की 70% यह पचा देता है ठीक है कॉन पैपसीन और और रेनिन एंजाइम ठीक है तो यह जो प्रोटीन कैसा होता है कॉंप्लेक्स होता है इसको रेन पैपसीन एंजाइम की मदद से छोट छोटे अड़ों में बन जाता है जिसको अमीनो एसेट्स कहते हैं ठीक है अगला देखिए फ्रेंट्स मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रहंती कौन सी होती है लेग्रेंट्स प्रशनी पनेगा अधर बड़ि भड़िंगर्वाएंगलेन चोटी का को प्रियू रहनिन-ंंडर दो जैसे में आपको अभी बताया था आपका प्रेंप सिर्जाइम ठीक है तो एक्टिव हुआ और चोटोटी अम्यों एसिड उसने बना दिये ठीक है दूद जो दूद में कैसीन प्रोटीन होता है जब रेनिन एंजैम मिलेगा तो कैल्सिं पारकैसिनेट मनलब कि दही बना देगा ठीक है डूद में कौन्सा प्रोटीन पाया जाता है, पचाता कौन है रेनिन एंजैम सिसको पचा देता है म एक मसकस होता है एक प्रकारख स्टारी पदार्थ होता है जो की हाइडर किलोरी के एसिद आहीं परवाफ से मश्ruktा प्रदान करता में कौन करेगा मुकसचंप episode एक आहाई परवाफ से अमा से को भरिदान करता है है हुष एक घृ करता है में आहाई वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बैल आइकन अन रखनी है ताकि आपको इस तरीके की वीडियो आपको पनाय मिलती रहे और चलिए फ्रेंड्स सदाइव मुस्कराते रहे और मिलते हैं नए वीडियो के साथ मैं तब तक जय हिंद जय भारत व जरे लिए दे डहे 番 करूम मिलते हैं थो रहे झाल प्ली है तर चली है तेवियो आपको धितके साथ मुझ